दूर तर्शिता और द्रिड निश्चे निर्नायक नित्रित्व और सुध्रिड प्रयास आत्म निर्भर भारत के पथ प्रणेता युग द्रिष्टा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नित्रित्व में भारत तेजी से आगे बढ़ रहा है गत साड़े साथ वर्षों की भारत की अभूत पूर्व विकास यात्रा के साक्षी बने है नौर्थीस्ट के आठ राज्जे माननिय प्रथान मंत्री ने जिन्हें माना है भारत की अश्ट लक्षमी आज नौर्थीस्ट सर्वसपर्शी और सर्वसमावेशी विकास के लगातार बना रहा है नए आयां रेट, सडक, जलमार्ग और हवाई अड़े सहित फ्यूचर रेडी इंफ्रास्ट्रॉक्चर से सज रहा है हमारा नौर्थीस्ट और बन रहा है न्यू इंडिया का सशक्त भागीदार 2014 में नौर्थीस्ट में 11 एयरपोर्ट थे जिनकी संख्या करीब तेर गुना बढ़कर 16 हो चुकी है असम में रूपसी, सिक्किम में पाक्योंग एयरपोर्ट, अरुनाचल में तेजू और पासी घाट एयरपोर्ट लोगों को देश दुनिया से जोड़ रहे है तो अरुनाचल के होलोंगी में 650 करोड की लागत से नया एयरपोर्ट बन रहा है मनिपुर की राजधानी इमफाल में भी एयरपोर्ट के एक शमता विस्तार के लिए 500 करोड की लागत से न्यू इंटिग्रेटेट टर्मिनल बिल्डिंग बनाने का काम जल्द ही शुरू होने वाला है नौर्थीस्ट की जरूरतों के लिए 16 नए हैलिपोर्ट भी वनाय जा रहे है अश्ट लक्ष्मी के प्रगती को समर्पित प्रयासों का ही परिणाम है कि नौर्थीस्ट में विमानों की आवजाही व यात्रियों की संख्या साढ़े साथ सालों में दोगुनी हो चुकी है एरपोर्ट्स अथोरिटी ओफ इंडिया के तहट नौर्थीस्ट के एवियेशन सेक्टर में एक नया अध्याय जुट रहा है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जी त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में 450 करोड रुपे की लागत से बने महराजा पीर बिक्रम हवाई अड़े के नए इंटीग्रेटिड टर्मिनल भवन को त्रिपुरा और देश को समर्पित कर रहे है इससे अगरतला के एरपोर्ट की बीका और केपैसिटी 500 यात्री से करीब धाई गुना बढ़कर 1200 यात्रियों की हो जाएगी इससे न सिर्फ त्रिपुरा बलकि पूरे नौर्थीस्ट के सामाजिक, आर्थिक वा सांस्क्रतिक विकास को बल मिलेगा नए निवेश आकरशित होंगे क्षेत्र के परियटन से लेकर स्थानिय कलाओं तक को नई पहचान मिलेगी स्थानिय उपज वा उत्पादों को बड़े बाजार मिलेंगे स्वरोजगार वा रोजगार के लिए संभावनाओं की नए द्वार खुलेंगे नए टर्मिनल भवन के निर्माण से एरपोर्ट का विस्तार पहले से तीन गुना अधिक शेत्र फल में हो गया है एरो ब्रिजिस से लेकर कार पार्किंग तक, चेक-इन काउंटर से लेकर बैगेज कनवेयर बेल्ट्स तक अगरतला हवाई अड़ा, बेहतर यात्री सेवा के लिए सभी प्रकार की आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित किया गया है नए टर्मिनल भवन में त्रिपुरा की समरिध संस्कृदी और कलाको, बैंबू प्लांटेशन, उन्ना कोटी हिल्स के ट्राइबल स्टोन स्कल्प्चर्स वह अन्य लोकल ट्राइबल आर्ट फॉर्म्स के माध्यम से दर्शाय गया है साथ ही हवाई अड़े का परिचालन पूर्ण रूप से हरित उर्जासे करने के लिए दो मेगवाट क्षमता का सोलर पावर प्लांट लगाया जा रहा है नए टर्मिनल भवन और नए क्षमता के साथ त्रिपुरा का अगरतला एरपोर्ट नौर्थीस्ट की समरिधी का नया गेटवे बनने को पूरी तरह तयार है